नमस्कार दोस्तों, आज हमारे पास realme 11 फ़ोन है। दो कि आप देख सकते हैं कि realme 11 फ़ोन है और ये देख सकते हैं आप कि 108 मेगापिक्सल कैमरे वाला फ़ोन है realme का 11। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि किस तरीके से आप इस फ़ोन में Auto Call Recording को ऑन या ऑफ कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको गूगल डायलर पर क्लिक करना है। तो चलिए हम गूगल डायलर पर क्लिक कर लेते हैं। जैसे ही आप यहाँ पे एक गूगल डायलर पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके से आपको शो करेगा। तो वहाँ पे आप राइट साइड में देखेंगे कि आपको थ्री डॉट का ऊपर सबसे ऊपर निशान दिखाई देगा। जहाँ पे हम क्लिक कर रहे हैं वहाँ पे आपको भी क्लिक कर देना है। इसके बाद तीसरे बीच में सेटिंग पे क्लिक करना है। सेटिंग पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे ना तो call recording का ऑप्शन आपको यहाँ पे शो कर जाएगा। तो वहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक कर लेंगे तो Auto Call Recording का ऑप्शन दिखाई देगा ऑलवेज रिकॉर्ड के नाम से। तो यहाँ पे आपको टिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे टिक करेंगे तो आपके जो नंबर मोबाइल में सेव नहीं है, ऑलवेज रिकॉर्ड पे क्लिक करते ही उनकी सबकी रिकॉर्डिंग होना स्टार्ट हो जाएगी जो नंबर आपके फ़ोन में सेव नहीं है। और जो सेव है अगर उनको भी आप चाहते हैं कि वो भी हो तो यहाँ पे सेलेक्ट नंबर पे क्लिक करके आपको यहाँ ऊपर चूज कॉन्टैक्ट पे क्लिक करना है और इसको ऑन कर देना है। तो चूज कॉन्टैक्ट पे जिसको भी आप चाहते हैं कि रिकॉर्ड हो उसका कॉन्टैक्ट यहाँ पे जोड़ सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा यहाँ से आपको करना क्या है कि बैक करना है और बैक करने के बाद नीचे को आना है। तो एक की सेटिंग और होती है कॉलर आईडी अनाउंसमेंट, यानी कि जो आईडी होती है वो अनाउंसमेंट करती है वो वाली। तो यहाँ पे आपको अनाउंसमेंट कॉलर आईडी जो है यहाँ पे टिक करना है और यहाँ पे आप अपने हिसाब से चूज कर सकते हैं। ऑलवेज बोलती रहे या ओनली व्हेन यूजिंग हेडफोन तब भी बोले और नेवर, तो हमारा नेवर पे है, आपको भी नेवर पे क्लिक कर देना है। आपकी अनाउंसमेंट जो कॉलर आईडी से होती है वो कॉलर आईडी भी अनाउंसमेंट नहीं होगी। तो इस तरीके से आप Auto Call Recording को ऑन या ऑफ कर सकते हैं। बाकी आपको जो भी अच्छा लगा हो वीडियो में कमेंट करके जरूर बताएं। मिलते हैं अगली वीडियो में।